दोस्तों RSCIT का एग्ज़ाम 21 फरवरी 2021 को होना है, लेकिन इससे पहले जो एग्ज़ाम 31 जनवरी 2021 को हुआ था RSCIT का, और उस एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो क्वेश्चन RSCIT की बुक्स में से कहाँ कहाँ से आए थे। क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स ये बात बोलते हैं भी RSCIT का जो एग्जाम है वो बुक्स में से नहीं आता, कहीं बाहर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। RSCIT के जितने भी 35 क्वेश्चन आते हैं वो सारे के सारे बुक्स में से ही बनाए होते हैं, लेकिन उनको जो क्वेश्चन बनाने का जो तरीका है बहुत ही एडवांस लेवल का होता है। तो दोस्तों उसी एग्ज़ाम की हम बात करेंगे भी 31 जनवरी वाले एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो RSCIT की बुक्स में से कितने नंबर पे से क्वेश्चन पूछा गया था और किस तरीके से क्वेश्चन को बनाया गया था, और इसी को देखते हुए आपको 21 फरवरी वाले एग्ज़ाम की तैयारी भी करनी है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की नॉलेजेबल जो वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों हम बात करेंगे 31 जनवरी वाले एग्जाम की, और मेरे पास है जो ये क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ वो बी सीरीज का पहला क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप देख रहे हो जो बी सीरीज का जो पहला क्वेश्चन था 31 जनवरी वाले एग्जाम का, वो क्वेश्चन ये था भी एक सर्च इंजन द्वारा सूचनाओं को खोजने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसमें तीन ऑप्शन दिए हैं, लेकिन अब बात ये है कि ये क्वेश्चन RSCIT की बुक्स में से आया कहाँ से है, तो इसका भी हल हम देखेंगे। दोस्तों ये जो क्वेश्चन आया है आप देख रहे हो भी RSCIT की जो बुक है उस बुक का पेज नंबर 49 एंड 50 नंबर जो पेज है उस पेज पर आपको इसका जो जवाब मिलेगा। तो दोस्तों पेज नंबर 49 पे 4.6.1 का एक पैराग्राफ है सर्च इंजन का, और इस सर्च इंजन के अंदर से ये क्वेश्चन आया है। तो आप इसमें देख रहे हो भी एक वेब सर्च इंजन वह सॉफ्टवेयर है जो वर्ल्ड वाइड वेब से सूचनाओं को खोजने के लिए बनाया गया है। तो दोस्तों अब ये क्वेश्चन अगर हम बात करें तो अब ये क्वेश्चन आ रहा है भी एक सर्च इंजन द्वारा सूचनाओं को खोजने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, और ये सेम तीनों ऑप्शन आपको यहाँ पर भी मिलेंगे। फर्स्ट है जो web crawling, web spider, second indexing और तीन नंबर सर्चिंग। तो यानी कि तीनों ऑप्शन इसके लिए सही है। तो ये आपको तीनों ऑप्शन इस क्वेश्चन में दिए गए थे। तो दोस्तों इस तरीके से बहुत ही एक टेक्निकल तरीके से, एडवांस लेवल तरीके से हर पैराग्राफ में एक एक लाइन को आपको केयरफुली पढ़ना है। तो दोस्तों इस तरीके से जो क्वेश्चन नंबर तीन था भी यूआरएल किस बार में शो होता है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन कितने नंबर पेज से आया होगा इसको भी हम देखेंगे। अब ये जो है पेज नंबर 46 और आप देख रहे हो इसके अंदर स्पष्ट रूप से ये लिखा हुआ है, इसमें मैं जूम करके आपको दिखा देता हूं।
अब इसमें लिखा हुआ है भी अधिकांश ब्राउजर वेब पेज के यूआरएल के एड्रेस यूआरएल को एड्रेस बार में प्रदर्शित करते हैं, यानी कि अधिकांश ब्राउजर वेब पेज के यूआरएल को एड्रेस बार में प्रदर्शित करते हैं। तो दोस्तों अब यही क्वेश्चन है भी यूआरएल किस बार में शो होता है, तो सही आंसर इसका एड्रेस बार हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख रहे हो किस प्रकार से क्वेश्चन को बारीकी से पूछा गया है एक एक पैराग्राफ में से। इसी को ध्यान में रखते हुए आपको 21 फरवरी वाले एग्जाम की तैयारी करनी है। तो दोस्तों अगर आपके पास टाइमिंग की शॉर्टेज है, आप अभी बुक्स को नहीं पढ़ पाओगे, तो आपको हमारे चैनल पर एक ये वीडियो आपको मिलेगा। इस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है और ऊपर आपको आई बटन पर भी इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप इस वीडियो को जरूर देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में इसी प्रकार से RSCIT की बुक्स में से हर पैराग्राफ में से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता था वो क्वेश्चन बनाया हुआ है। तो आप इस वीडियो को 150 क्वेश्चन का ये वीडियो है, इस वीडियो को आप एक बार जरूर देख लेना 21 फरवरी वाले एग्जाम को देने से पहले। तो हम बात करते हैं दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन था, अब इसमें क्वेश्चन नंबर 4 भी वर्कशीट पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइनों को कहते हैं। तो सही आंसर इसका था ग्रिड लाइंस। लेकिन अब ये क्वेश्चन आया कहां से है इसको भी हम देखेंगे। तो ये जो पेज नंबर 202 RSCIT बुक्स का, तो इसमें आपको ये मिल जाएगा भी प्लाट एरिया प्लॉट में दिखाई देने वाली हॉरिजॉन्टल लाइन को ग्रिड लाइन कहलाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से क्वेश्चन को अंदर से ढूंढ ढूंढ के निकाला जाता है। इसे अगला क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर 5 है भी ईमेल संप्रेषण में प्रयोग आने वाली बीसीसी का विस्तारित रूप क्या है, यानी कि बीसीसी का फुल फॉर्म क्या है। अब इसका जो आंसर आपको मिलेगा वो मिलेगा आपको बुक्स के पेज नंबर 55 पे। अब इसमें यहाँ पर भी आप देख सकते हो ये टू सी सी और बीसीसी। अब बीसीसी की जो फुल फॉर्म है यहाँ पर लिखी हुई है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, और यही आपको इस क्वेश्चन में पूछा गया है। ब्लाइंड कार्बन कॉपी का भी ऑप्शन दिया गया है, इसका मतलब ये बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 6, अब क्वेश्चन नंबर 8, यूआरएल का विस्तारित रूप क्या है। तो दोस्तों अब ये जो आपको क्वेश्चन मिलेगा इसका आंसर आपको पेज नंबर 59 में, और जो 59 में मिलेगा ये आपको उस लेसन के जो एंड में बहुवैकल्पिक प्रश्न जो पूछे जाते हैं उसमें आपको मिलेगा क्वेश्चन नंबर 6, यूआरएल का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि पूर्ण पूरा नाम क्या है। तो यूनिवर्स रिसोर्स लोकेटर।
तो दोस्तों आप देख रहे हो कई क्वेश्चन तो बिल्कुल हूबहू पूछा जा रहे हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन को टेक्निकल रूप से बनाया गया है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भी कौन सा प्रिंटर कागज के ऊपर स्याही के छोटे छोटे बिंदुओं को अत्यंत तेजी से छिड़कर डेटा या चित्र को प्रदर्शित करता है, यानी कि चित्र को प्रिंट करता है। तो इसका जो क्वेश्चन है वो कहाँ से आया है वो भी हम देखेंगे। अब इसका जो क्वेश्चन है ये आपको पेज नंबर 16 पे मिलेगा और आप यहाँ पे देख रहे हो इंक जेट प्रिंटर। अब इस पे सब कुछ लिखा हुआ है भी घर में प्रयोग के लिए प्रिंटर को आम प्रकार से कलर इंक जेट प्रिंटर है। ये प्रिंटर प्रिंट हेड से स्याही की छोटी बूंदों को छिड़काव करके पेज की इमेज का निर्माण करते हैं। तो दोस्तों यही क्वेश्चन में पूछा गया है भी कौन सा प्रिंटर है जो ऊपर छोटे छोटे बिंदुओं की अत्यंत तेजी से छिड़काकर डेटा चित्रों को प्रिंट करता है, यानी कि इंक जेट प्रिंटर। तो इस तरीके से आपको पैराग्राफ की तैयारी करनी है अगर आपके पास टाइम है तो, अदरवाइज वो हमारा आप वीडियो भी देख सकते हो। अब उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर बारह है, भी व्हाट्सएप का उपयोग किस कार्य में किया जाता है। तो दोस्तों ये हालांकि क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, सभी को आता है, लेकिन इसका जो क्वेश्चन आया है वो कितने नंबर पेज है, पेज नंबर एक सौ तिरपन से। अब एक सौ जो तिरपन नंबर पेज है उस पर आपको ये मिलेगा व्हाट्सएप का, और इसमें सब कुछ लिखा हुआ है भी व्हाट्सएप का उपयोग है जो किस लिए किया जाता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, भी निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल वैलेट का उदाहरण नहीं है। तो ये जो आया है RSCIT की बुक्स में पेज नंबर 72 से। तो आप 72 के अंदर आप देखोगे तो ये क्वेश्चन नंबर जो आठ है ये बिल्कुल एजीटीजी क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि निम्न में से कौन सा मोबाइल वैलेट का उदाहरण नहीं है, तो सही आंसर इसका क्रेडिट कार्ड हो जाएगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन कि कौन सा ऑप्शन ईमेल फोल्डर में नहीं होता है, यानी कि क्वेश्चन नंबर चौदह। अब इसका जो आपको आंसर मिलेगा वो RSCIT की बुक्स नंबर जो पेज नंबर उसका चौपन नंबर पेज पर। तो आप देख रहे हो ये जो जीमेल होता है इसमें inbox, standard, import, sent mail, draft, person इस तरीके होती है, लेकिन जो क्वेश्चन में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन ईमेल फोल्डर में नहीं होता है, यानी कि रिसीव मेल, ये ऑप्शन है जो ईमेल में नहीं होता। अब इसमें होता भी नहीं है, आप यहाँ पर देख भी सकते हो। तो इस तरीके से क्वेश्चन को जो उनकी इमेज बनी हुई है, चित्र जो बने हुए हैं किताब में, उस चित्र में से भी क्वेश्चन निकाले जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है डीवीडी का विस्तृत रूप क्या है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 16 है बी सीरीज का। इसका आंसर आपको पेज नंबर 20 पे मिलेगा RSCIT की बुक्स पे। और इसका जो डीवीडी का फुल फॉर्म वर्सटाइल डिस्क, ये सॉरी डिजिटल वर्सटाइल डिस्क, यानी कि डीवीडी का पूरा नाम है। और ये आपसे डीवीडी का विस्तृत नाम पूछा गया है। हालांकि इसमें डिजिटल वीडियो डिस्क भी होता है। अगर आपके पास डिजिटल वीडियो डिस्क का ऑप्शन नहीं होता तो आपको ए ऑप्शन सही करना पड़ता। अब ए और बी दोनों ऑप्शन सही है।
इस तरीके से क्वेश्चन नंबर अठारह भी सोशल नेटवर्किंग साइट है, तो जो क्वेश्चन नंबर अठारह दिया है इसका आपको आंसर मिलेगा पेज नंबर 76 पे, यानी कि छिहत्तर नंबर पेज पे। तो आप देख रहे हो यहाँ पे सोशल नेटवर्किंग साइट, तो इस सोशल नेटवर्किंग साइट के अंदर सब कुछ आपको बताया हुआ है कि कौन कौन सी ये सोशल नेटवर्किंग साइट होती है। इसके अंदर आपको विद इमेज के साथ भी बताया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर 19 ये जो ऑप्शन है इसका जो आपको आंसर मिलेगा पेज नंबर आपको 26 और 27 पे, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये ऑपरेटिंग सिस्टम, हालांकि इस आंसर है इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होएगा। अब ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये सब कुछ किस तरीके से कार्य करता है, ये हार्डवेयर और इस पे कार्य करता है, यानी कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर रन करता है, दूसरे सॉफ्टवेयर को रन कराने के लिए प्लेटफॉर्म प्रदान करता है, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम। तो अगर आप इस ऑपरेटिंग सिस्टम को पूरा अच्छी तरीके से आप पढ़ोगे तो इसकी कहानी आपको समझ में आ जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था बीस नंबर, निम्न में से कौन सा भारत के राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसका आंसर आपको पेज नंबर 63 पे मिलेगा। तो जैसे आप पेज नंबर 63 ओपन करोगे आरसीटी बुक्स का, तो आप यहाँ पर देख रहे हो रुपए कार्ड भुगतान, और इसमें ये स्पष्ट रूप से लिखा भी हुआ है भी रुपए पेमेंट का एक संयोजन भारत के राष्ट्रीय निगम द्वारा बनाया और लॉन्च किया गया है। और यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है भी कौन सा ऐप राष्ट्रीय भुगतान द्वारा बनाया और लॉन्च किया गया है, यानी कि रुपए। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 है, फिर निम्नलिखित में कौन सा वेब ब्राउजर का उदाहरण है? तो अब इसका जो क्वेश्चन आपको मिलेगा पेज नंबर 48 पे। अब जो 48 है आप देख रहे हो इसके अंदर ये सारे वेब ब्राउजर है, Google Chrome, Safari, Mozilla Firefox, Internet Explorer. तो ये सारी आप इस ब्राउजर के फीचर को आप पढ़ोगे तो इसमें सब कुछ आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस, भी जीपीएस का पूरा नाम क्या है? तो अब ये जो क्वेश्चन आया है ये आपको मिलेगा पेज नंबर 155 पर। तो 155 जो ये बहुवैकल्पिक जो क्वेश्चन है एंड में, इसमें लिखा हुआ है जीपीएस का पूरा नाम क्या है। तो कुछ क्वेश्चन दोस्तों आपको जब आरसीआईटी के बुक्स में जितने लेसन दिए हुए हैं उस ले, हर लेसन के एंड के अंदर इस टाइप के आपको ऑप्शनल टाइप क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, यानी कि बहुवैकल्पिक प्रश्न आपको। तो आप एक बार इन सबको बहुवैकल्पिक क्वेश्चन को जरूर पढ़ना। और इसके अलावा आप जो हम आरसीआईटी के थ्योरी की क्लास जब हम ज्वाइन करते हैं तो हमें तीस नंबर के जो इंटरनल हमारा पेपर होता है प्रैक्टिकल का, उसमें से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन क्वेश्चनों को भी आप लेसन वाइज जरूर देखना है। जैसे कि ये पर्सनल असेसमेंट बना है कंप्यूटर से परिचय, तो कंप्यूटर से परिचय से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इसमें भी मिलेंगे। दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो इस पीडीएफ का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो।
तो बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो ये क्वेश्चन था माउस एक है, अब इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है। अब ये जो आपको क्वेश्चन मिलेगा इसका आंसर पेज नंबर 12 से। तो आप देख रहे हो ये इनपुट डिवाइस, अब इनपुट डिवाइस के अंदर ये कीबोर्ड भी है और पॉइंटिंग डिवाइस के अंदर ये माउस भी इंक्लूड होता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी यही पूछा जा रहा है भी माउस एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर भी दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस के आपको नाम बताने हैं। तो अभी इसका जो आंसर आपको मिलेगा वो पेज नंबर 15 पे मिलेगा RSCIT की बुक्स के। तो अब ये देख रहे हो आउटपुट डिवाइस, अब आउटपुट डिवाइस के अंदर ये मॉनिटर भी है और प्रिंटर भी है। तो ये आउटपुट की डिवाइस के बारे में आप बुक्स में पढ़ोगे तो आपको और इसके अलावा और कौन-कौन से आउटपुट डिवाइस होते हैं उनकी जानकारी भी आपको अच्छी तरीके से मिलेगी। जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, एक कीबोर्ड पर कैपिटल अक्षरों के रूप में संदर्भित किया जाता है, तो कौन सी की यूज हम यूज करते हैं? कैप्स लॉक का। लेकिन अब इसका जो आंसर आपको मिलेगा सेम वही पेज नंबर 12 पे। अब ये कीबोर्ड आ गया, अब कीबोर्ड के अंदर ये सब कुछ लिखा होता है भी जो सीधे फंक्शन को शुरू करने के इस्तेमाल, जैसे कैप्स लॉक है, नम लॉक है, टॉगल की है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन भी दिए गए हैं जो हम क्वेश्चन को नहीं आ रहे इसमें, वो सारे के सारे प्रैक्टिकल बेसिस है। उनकी तैयारी अगर हमें प्रैक्टिकल रूप से कंप्यूटर पे वर्किंग करके देखेंगे तो उनकी कहानी अच्छी तरीके से समझ में आ जाती है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, MICR में सी का अर्थ क्या है? तो इसका आपको आंसर मिलेगा RSCIT की बुक्स पे पेज नंबर 14 पे। तो अब जैसे आप 14 नंबर पेज ओपन करोगे तो आपके सामने ये MICR की पहली बात तो फुल फॉर्म आपको मिल जाएगी, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो इसमें सी का जो आज पे अर्थ पूछा गया है भी MICR में सी का अर्थ क्या है, यानी कि कैरेक्टर। तो आप देख रहे हो इस सी का ऑप्शन मतलब है जो यहाँ पर भी कैरेक्टर निकल के आ रहा है। तो इस तरीके से इतनी बारीकी के साथ ये क्वेश्चन को तैयार करते हैं यूएमआई की यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो जो नेक्स्ट 31 नंबर आ गया भी किसी विशिष्ट कार्य करने के लिए दूसरी कुंजी के साथ संयोजन में किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो आंसर इसका कंट्रोल है और इसका आंसर आपको RSCIT की बुक्स में पेज नंबर 12 पे मिलेगा। तो आप ये 12 नंबर इसमें पेज में देखोगे तो आप यही मिलेगा आपको कंट्रोल और अल्ट की को कॉम्बिनेशन के बीच कहा जाता है, क्योंकि अब ये भी एक तरीके का प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। तो इसके बाद 32 नंबर क्वेश्चन, यूएसबी का फुल फॉर्म क्या है? तो अब इसका जो आंसर आपको मिलेगा वो RSCIT के पेज के अंदर बुक्स में जो लास्ट के अंदर, बिल्कुल लास्ट के अंदर हर की फुल फॉर्म जहां पर लिखी हुई है तो वहां पर आपको ये मिल जाएगा यूएसबी की फुल फॉर्म, यानी कि यूनिवर्सल सीरियल बस। तो इसमें आपको यूआरएल की भी फुल फॉर्म मिल जाएगी, यहाँ पर इसकी डीवीडी की भी फुल फॉर्म आपको मिल जाएगी। तो इसके अलावा और भी जितने भी फुल फॉर्म है सभी फुल फॉर्म आपको याद करनी पड़ेगी, क्योंकि 3 से 4 क्वेश्चन ये फुल फॉर्म के RSCIT के एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वेब संसाधनों के लिए एक संदर्भ जो कंप्यूटर नेटवर्क तंत्र को पुनः प्राप्त करने के इसके स्थान को निर्दिष्ट करता है। तो इसका जो सही ऑप्शन रहेगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब इसका आंसर भी आपको पेज नंबर 46 पर मिलेगा, इसी यूनिफॉर्म आरएसएल रिसोर्स लोकेटर पे। तो अब इसमें क्वेश्चन आ गया वेब संसाधनों के संदर्भ में कंप्यूटर को पुनः स्थान निर्दिष्ट करने के लिए। तो ये सब कुछ इसके अंदर डिटेल सारी लिखी हुई है। भी एक वेब संसाधन का संदर्भ है जो कि कंप्यूटर नेटवर्क पर उस संसाधन का दर्शाया तथा उस स्थान पर पहुंचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसे हम यूआरएल कहते हैं और ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो दोस्तों आप देख रहे हो क्वेश्चन को किस तरीके से मॉडिफाई करके कितना घुमा फिरा के पूछा जा रहा है। तो इसलिए आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा, इस एक बार अगर आपके पास टाइम है तो RSCIT की बुक्स में से जो हर लेसन के एंड में जो बहुवैकल्पिक क्वेश्चन जो दिए हुए हैं उनको आप जरूर पढ़ना। अगर फिर भी आपके पास टाइम की शॉर्टेज है तो आप हमारा ये वीडियो जरूर देख लेना। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।